नमस्कार, स्वागत है आपका और मैं हूं आपके साथ लता। Delhi हिंसा से जुड़ी सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां peter friedrich ने रची थी Delhi हिंसा की पूरी साजिश। जिस तरीके से लगातार Delhi हिंसा को लेकर पुलिस एक के बाद एक नए बड़े खुलासे कर रही है, उसी कड़ी में एक बड़ा खुलासा सामने आया, जहां जिस तरीके से peter friedrich, जो कि आपको बता दें अमेरिका में जिस तरीके से महात्मा गांधी की जो मूर्ति तोड़ी गई थी, इसका भी जुर्म peter friedrich ने कबूला था और इस पूरी जो साजिश थी Delhi हिंसा को लेकर, इसको peter friedrich ने ही रचा था। किस तरीके से कौन कौन से हैशटैग ट्रेंड करने हैं और कौन कौन से हैशटैग कौन से social platform media social media platform पर डालें, पूरी साजिश peter friedrich ने रची थी, जिसको लेकर अब बड़ा खुलासा हुआ है। अब जिस तरीके से लगातार Delhi पुलिस एक के बाद एक बड़े अहम खुलासे कर रही है, इसी कड़ी में peter friedrich का जो नाम सामने आया है, इससे अब और कई कड़ियां सामने आएंगी, जिससे साफ हो जाएगा कि आखिर कौन खालिस्तानी शक्तियों के साथ मिलकर भारत को तोड़ने का काम कर रहे हैं। तो जिस तरीके से आपको बता दें कि peter friedrich का जो इतिहास रहा है, आपको बताते चले कि अमेरिका के कैलिफोर्निया में भारतीय दूतावास के बाहर एक पार्क में लगी महात्मा गांधी की प्रतिमा को अज्ञात अराजक तत्वों ने तोड़ा था, क्षतिग्रस्त किया था, जिसके बाद से ही देश भर में भारतीय अमेरिकी समुदाय जो है वो गुस्से में आ गया था, जिसके बाद इसको हेट क्राइम देते हुए इस पर कड़ी कार्रवाई करने की मांग की गई थी, जिसके बाद ये सामने आया था peter friedrich ने इस जुर्म को कबूल किया था कि उसने किसी के कहने पर इस मूर्ति को तोड़ा था। तो जिस तरीके से आपको बता दें, वहीं कैलिफोर्निया में खालिस्तान समर्थक के एक संगठन ने इस पर खुशी भी जाहिर की थी। जब अमेरिका में महात्मा गांधी की मूर्ति को तोड़ा गया था, उस दौरान खालिस्तान समर्थक के एक संगठन ने इस पर खुशी जाहिर की थी और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है जब अमेरिका में गांधी प्रतिमा के साथ बदसलूकी की गई है। उसके पहले भी कई बार इस तरीके के हथकंडे खालिस्तानी समर्थकों के की ओर से लगातार सामने आ चुके हैं। तो साफ तौर पर जिस तरीके से यहाँ पर जो बड़े बड़े अहम नामों के खुलासे हो रहे हैं, तो जिसको लेकर अब लगातार जो एक के बाद एक बड़े नामों का खुलासा हो रहा है, इसको लेकर अब लगातार Congress बौखलाहट में आ चुकी है, क्योंकि जिस तरीके से लगातार Congress महात्मा गांधी के नाम पर राजनीति करती हुई आई है, लगातार आरएसएस पर कई आरोप उसने लगाए हैं, लेकिन खुद खालिस्तानियों के साथ मिलकर इस तरीके से अंतर्राष्ट्रीय मंच पर महात्मा गांधी की मूर्ति को तुड़वाकर हिंदू समाज के को जो आघात पहुंचाने का काम Congress ने लगातार किया है, ये वाकई बेहद शर्मनाक है। लेकिन इन सब के बीच सबसे बड़ी खबर टूलकिट को लेकर वो ये है, जिस तरीके से लगातार पुलिस जो छानबीन कर रही थी, इसमें एक विदेशी नाम जो कि peter friedrich का नाम सामने आया है। DishaRavi शांतनु और निकिता जैकब के लगातार टच में था और जिस तरीके से कौन से सोशल प्लेटफॉर्म पर क्या अपलोड करना है और क्या हैशटैग ट्रेंड करना है, ये पूरी जो भड़काऊ हैशटैग देने का काम था वो peter friedrich ने ही रचा था। इसके अलावा आपको बताते चले कि खालिस्तानी संगठन पीजेएफ का टूलकिट से सीधा इसका संबंध है और 11 जनवरी को पूरी साजिश की पटकथा रची गई थी और उसी दौरान ये टूलकिट तैयार किया गया था। खालिस्तानी पीजेएफ ने पूरी वेब मीटिंग ली थी, जिसके बाद सभी को वीडियो कॉल पर उसकी जिम्मेदारी बताई गई थी, जिसके बाद पूरा जो टूलकिट है वो एडिट किया गया था और 11 जनवरी को ही पीजीएफ की जूम मीटिंग में दिशा, शांतनु और निकिता एक दूसरे से जुड़े और टूलकिट बनाने पर चर्चा की गई थी। तो बड़ी और खास अहम खबर आपको बता रहे हैं, जिस तरीके से लगातार जो किसान आंदोलन जो अब तक एक नॉर्मल किसानों का मुद्दा था, अब इस पर कई ऐसे एंगल सामने आ रहे हैं जिस पर यह साफ हो चुका है कि सिर्फ और सिर्फ किसानों की आड़ में कई ऐसे लोग हैं, कोई ऐसे विशेष समुदाय के लोग हैं जो देश को तोड़ने का काम कर रहे हैं। क्योंकि जिस तरीके से पीजेएफ का जो वीडियो वायरल हुआ था, हमने देखा था पीजेएफ के सीईओ का मो धालीवाल का, जिसने साफ तौर पर यह कहा था। तो जिस तरीके से पीजीएफ के जो संगठन है, जो आतंकवादी खालिस्तानी संगठन है, उसका सीईओ का जो मो धालीवाल का जो वीडियो हमने देखा था उन दिनों जो वायरल हुआ था, जिसमें साफ तौर पर धालीवाल ये कहता हुआ दिखाई पड़ रहा था कि कृषि आंदोलन को लेकर जो आंदोलन चल रहा है किसानों का, ये कमजोर नहीं पड़ना चाहिए और अगर किसी भी तरीके से सरकार इस बिल को वापस ले लेती है तब भी ये जो मुद्दा है, ये जो आंदोलन है, इसको जारी रखना है, क्योंकि उनका जो मेन मोटिव था वो भारत को तोड़ना है। और जिस तरीके से सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर भारत को तोड़ने के लिए किसानों का इस्तेमाल किया जा रहा है, इसको लेकर एक के बाद एक कड़ी अब लगातार सामने आ रही है, जिस पर हम साफ तौर पर ये कह सकते हैं कि ये वाकई अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भारत को तोड़ने की एक जो साजिश थी वो पूरी तरीके से बेनकाब अब हो चुकी है, क्योंकि Delhi पुलिस अब बहुत करीब है कि उन गुंडों के नाम, उन आतंकवादियों के नाम सामने लेकर आए जो इस पूरी पटकथा में संलिप्त है, जिसने जिसने जिनके साथ मिलकर इस पूरी हिंसा को रचा गया था। तो बड़ी अहम खबर आपको बता रहे हैं। साथ ही आपको भी बताते चले कि अभी पिछले दिन Delhi पुलिस ने किस तरीके से बेंगलोर से दिशा को, DishaRavi को गिरफ्तार किया है। हालांकि पुलिस की हिरासत में दिशा है, जिसने कई अहम राज इस दौरान खोले हैं। हालांकि वो लगातार ये बात कहती हुई दिखाई पड़ रही है कि उसे इस विषय में कोई जानकारी नहीं है। तो जिस तरीके से हमने साफ तौर पर देखा था कि कैसे DishaRavi ने ग्रेटा को मैसेज किया था कि हमें ऊपर लग सकता है, जो लगातार देश विरोधी गतिविधि करने वालों पर लगता है, अगर वो इस तरीके की बयानबाजी कोर्ट में कर रही है रोते हुए कि उन्हें इस विषय में नहीं पता था, तो फिर वो मैसेज का क्या मतलब है जो आपने ग्रेटा थनबर्ग को किया कि आपको आपके ऊपर उपा लग सकता है, तो आप अब इस ट्वीट को डिलीट कर कर आप किसी से कोई जानकारी इससे संबंधित शेयर नहीं कीजिएगा और मैं अपने वकील से बात कर लूंगी। तो देखिए कैसे इस पूरे परपंच को, इस पूरे षड्यंत्र को रचा गया और अब उनसे हाथ धोने की कोशिश लगातार DishaRavi कर रही हैं, लेकिन Delhi पुलिस पूरी तरीके से, जो साइबर सेल Delhi पुलिस की है, वो पूरी गंभीरता से इस विषय में जांच करे कि आखिर वो कौन लोग हैं जो देश को तोड़ने का काम कर रहे हैं, देश की संप्रभुता को खत्म करने की कोशिश करने में जुटे हुए हैं, जिसको लेकर अब कई अहम जो कड़ी दर कड़ी है खुलती जा रही है, जिसमें कई तमाम जो हमारे देश के तथाकथित नेता हैं उनके भी नाम अब सामने आएंगे, क्योंकि जिस तरीके से पूरा ये हमने किसान आंदोलन देखा था, इसमें कैसे, चाहे हम आम आदमी पार्टी के अरविंद केजरीवाल की बात करें, चाहे हम इसमें राहुल गांधी की बात करें, चाहे हम इसमें प्रियंका गांधी वाड्रा की बात करें, कैसे ये तमाम जो राजनीतिक पार्टियां हैं वो इस पूरे षड्यंत्र में लिप्त हैं, इसकी बानगी अब साफ तौर पर देखने को मिल रही है। क्योंकि जिस तरीके से DishaRavi की गिरफ्तारी के बाद जैसे अरविंद केजरीवाल, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी वाड्रा और तमाम जो बड़े नेता हैं वो अब DishaRavi की जो रिहाई को लेकर, उसको बचाने को लेकर तरह तरह के जो ट्वीट्स कर रहे हैं, इससे साफ तौर पर ये जाहिर होता है कि अब उन्हें ये लगता है कि जो उनकी जो साजिश थी वो पूरी तरीके से अब सार्वजनिक तौर पर सामने आ चुकी है और इसी को लगातार बचाने के लिए, इसका बचाव करने के लिए वो तरह तरह की बातें कर रहे हैं जो कि वाकई बेहद शर्मनाक है। तो आपको बता दें इसी इसी कड़ी में आज Delhi पुलिस की साइबर सेल ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी, जिसमें साफ तौर पर कई अहम खुलासे पुलिस ने इस दौरान किए थे। पुलिस ने साफ तौर पर कहा था कि आरोपी ने टूलकिट बनाने की बात जो है वो कबूल ली है और 11 जनवरी को ही पूरी षड्यंत्र की जो पटकथा है वो रची गई थी और किस तरीके से इसमें भारत को तोड़ने की जो बातें कही गई थी, पूरे टूलकिट में हमने देखा था कि कैसे अलग अलग कोड वर्ड्स का इस्तेमाल कर कर, कैसे चाय और योगा का इस्तेमाल करके इन कोड वर्ड का इस्तेमाल किया गया था और पूरी साजिश की आखिर जो हिंसा है वो कहाँ करनी है, किस जगह पर करनी है, किस वक्त करनी है और कैसे करनी है, इस पूरी साजिश, इन सभी गतिविधियों को लेकर तमाम तरह का जिक्र इस टूलकिट में किया गया है, जो साफ तौर पर यह दर्शाता है कि सिर्फ और सिर्फ भारत को तोड़ने के लिए, भारत में एक बहुत बड़ा आतंक का माहौल बनाने के लिए ये पूरी साजिश रची गई थी, जो कि वाकई बेहद शर्मनाक थी। आपको साथ ही बताते चलें कि Delhi पुलिस ने साफ तौर पर साजिश के क्रोनोलॉजी का बड़ा खुलासा हुआ किया है। साफ तौर पर आरोपियों के बीच में कई दौर की बैठकें भी हुई हैं और हिंसा को लेकर ऑनलाइन चर्चा इस पर की गई है। हिंसा के बाद अंतर्राष्ट्रीय साजिश में कैसे इसको बढ़ावा देना है, इसको लेकर खास चर्चा की गई और दिशा, निकिता और शांतनु की गिरफ्तारी को लेकर भी पुलिस साफ तौर पर यह कह रही है कि अब जिस तरीके से DishaRavi पुलिस की गिरफ्त में है और वो दिन बहुत जल्द होगा, क्योंकि अब शांतनु और निकिता को भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा। हालांकि दोनों मौके से फरार हैं। हालांकि आपको बता दें कि 11 जनवरी को निकिता से पुलिस ने मुलाकात भी की थी और जिसके बाद निकिता तभी से फरार चल रही है। लेकिन इन सब के बीच बड़ी बात यह है कि जिस तरीके से तमाम विपक्षी पार्टियों का जो शर्मनाक चेहरा इस पर अब सामने आया है, ये कई कई और इशारा करता है कि आखिर आप क्यों खालिस्तानी संगठनों के साथ मिलकर, पाकिस्तानी संगठनों के साथ मिलकर, विदेशी ताकतों के साथ मिलकर सिर्फ और सिर्फ एक Modi के नाम को लेकर देश में आतंक फैलाना चाहते हैं, देश की संप्रभुता को खत्म करना चाहते हैं, जो कि वाकई बेहद शर्मनाक है। तो देखा आपने किस तरीके से लगातार ये तमाम विपक्षी पार्टी सिर्फ और सिर्फ किसान आंदोलन की आड़ में किसानों का इस्तेमाल कर कर कैसे बाहरी शक्तियों के साथ मिलकर अपने देश को तोड़ने का काम कर रहे हैं, जो कि वाकई बहुत घृणात्मक फीलिंग को लेकर आता है। लेकिन इसी बीच बड़ी बात यह है कि Delhi पुलिस अब लगातार कड़ी दर कड़ी इन सभी पहलुओं की जांच कर रही है और बहुत जल्द कई अहम नाम और सामने आएंगे, जिनमें आपको बताते चले कि Congress, आम आदमी पार्टी सहित तमाम विपक्षी पार्टियों के बड़े नेताओं का नाम इसमें शामिल होगा, क्योंकि जिस तरीके से लगातार जो गतिविधियां राजनीतिक पार्टियों की इस पर दिखाई पड़ रही है, ये दर्शाता है कि आप इस टूलकिट को लेकर पहले से जानते थे और आप ही लगातार इसको बढ़ावा देने का काम कर रहे थे ताकि देश को तोड़ा जा सके। तो वाकई ये बहुत बड़ा खुलासा है, क्योंकि जिस तरीके से इस टूलकिट में भारत के खिलाफ आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और क्षेत्रीय युद्ध को छेड़ने के जो आह्वान किया गया था, ये पूरी तरीके से धराशायी अब हो चुका है। और जो मो धालीवाल की जो वीडियो हमने देखी थी, उसका भी अब साफ तौर पर ये जिक्र यहाँ पर सामने आ रहा है कि आखिर क्यों ये खालिस्तानियों के साथ मिलकर, पीजीएफ के साथ मिलकर भारत को तोड़ने का काम कर रहे हैं, जिसको लेकर अब तरह तरह की प्रतिक्रियाएं भी सोशल मीडिया पर सामने आ रही हैं। तमाम लोगों का ये कहना है कि जो देश विरोधी जो पार्टियां हैं, इनको अब जड़ से उखाड़ फेंकना चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ देश की संप्रभुता को खत्म करने का काम कर रहे हैं और इन्हें ये जवाब देना चाहिए कि आखिर क्यों ये देश में रहकर ही अपनों के साथ इस तरीके का रवैया अख्तियार कर रहे हैं कि ये बाहरी लोगों के साथ मिलकर, इमरान खान के साथ मिलकर, खालिस्तान के साथ मिलकर अपने देश को बर्बाद करने की जो साजिश कर रहे हैं, इसका जवाब इन पार्टी को देना चाहिए और इस पर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए और इन नेताओं पर भी ऊपर लगना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से लगातार देश विरोधी बातें ये राजनीतिक पार्टियां करती हैं, इनसे साफ ये बयां होता है कि जो इनके तार हैं वो पाकिस्तान, खालिस्तान, कनाडा, तमाम जो आतंकवादी संगठन हैं, जो तमाम आतंकवाद को बढ़ावा देने वाले लोग हैं, उनसे जुड़े हुए हैं, जिसको लेकर भी अब बहुत जल्द Delhi पुलिस बड़ा खुलासा करेगी। और फिलहाल आपकी इस पर क्या कुछ राय है अपने कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।